Top 4 best laptop for engineering students के लिए तो भी अगर आप engineering करते हो तो आपके लिए मैं laptop बताऊंगा Top 4 laptop बताऊंगा, buying link भी मैंने description box में दिये हैं, अगर आपने सीधा ही चागुर करना है, आप चागुर भी कर सकते हो तो start करते हैं, सीधी बात करते हैं, number 4 की number 4 की बात करते हैं, लेकि number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहतू, मैं जितने भी आपको laptop बताऊंगा वो सभी सबसे पहले भी, अगर आप student हो, अगर आप engineering student हो, architecture उसके बात भी, अगर आपको business के related चाहिए, प्लस भी अगर आपको traveling के related चाहिए, मतलब 2021 में जो laptop आपको best deal मिल रहे हैं, मैं वो ही laptop आपको बताने वाला हूँ, तो बात करते हैं, सीधा number 4 की, number 4 की बात करूँ, number 4 पर यार मैंने रखा है, my notebook horizon को, सबसे पहले मैं आपको बता दो, ये laptop आपको 51,000 के budget में देखने को मिल जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, मैं इस budget range में इस laptop को ना रखूँ, because इसके दो reason देखने को मिलते हैं, कि आपको build quality and उसके साथा specification बहुत अगरे मिल जाते ह एक इसका minus part भी देखने को मिलता है, जो कि मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, लेकि जब से पहले बात करते हैं, इसके main specification की, तो ये display की बात को, आपको 14 inch full HD plus display मिल जाते है, जो कि anti-lay display और प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8 GB RAM मिल जा ग्राफिक कार की बात करूँ, आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है, उपरेनी सेस्ने की बात करूँ, आपको Windows 10 देखने को मिल जाते है, प्लस बैंटरी की बात करूँ, आपको 10 hours का बैंटरी backup प्रवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, आपको 51,000 के budget में MI Notebook Horizon द इसके लिए चाहिए, प्लस अगर आपको Office पर के लिए चाहिए, accounting करते हो, MS Office पर काम करना है, जो कोई भी loaded file पर काम करना है, आपके लिए भी best deal होने वाले है, प्लस पर ही अगर आप students पढ़ते हो, पढ़ाते हो, उसके बाद अगर आप online classes लगाते हो, प्लस अगर आपने gaming अगरा भी करनी है, आप इस laptop पे कर सबोगे, आपको कोई भी problem नहीं आने वाली, प्लस इसके साथ आपको HD web camera भी free देखनी को मिल जाता है, अभी बात करते हैं, इसके minus point की बात करूँ, आपको 8GB RAM तो मिल जाती है, लेकिन आपको upgrade करने का मतलो option नहीं मिलता, 12GB तक भी नहीं देखने को मिलता, अगर वो चीज़ मिलती हैं, तो भई मैस laptop को number two पर या number one पर ही रखता, विकरस specification के according, build quality के according, plus भी अगर आपका को काम ऐसा है, कि आपको typing ज़्यादा करने ही पड़ती है, data interest बगारा करते हो, आपके लिए भी profile deal होने बाला है, तो आप जा सकते हो, MI notebook origin के आप देख ले ना, बस आप इस तीज़ को दियान में रखना है, कि आपको 8GB में मिलता है, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, आगे बात करते हैं भी number three की, number three की बात करो, number three पर यार मैंने रखा Acer Aspire 5 को, तो सबसे पहले बई मैं आपको कहा देना चाता हूँ, अगर आ अगर आपको सही price में मिलता है, तो आप इस की आप जा सकते हो, laptop पूरा loaded मिल जाता है, बात कर लेते हैं, main specification की थोड़ा से deeply आपको पता चल जाएगा, तो यहाँ डिस्प्ले की बात को 40 inch full HD display मिल जाते हैं, जो की IPS panel display, जो की 16 refresh rate के साथ देखने को मिलेगी, तो 16 refresh rate average display होता है इतना तगड़ा भी नहीं होता, मतलब आप इतने price range में इतना expect भी नहीं कर सकते हैं कि आपको 144 refresh rate देखने को मिलेगा, ठीक है, प्रसेसर की बात करूँ, आपको i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाते है, expendable करने का option मिलता है, आप 16 GB तक कर सकते हो, प्लस आपको आपको नहीं आने वाला, अब या आगे बात करते है, Number 2 की, तो अब भी बात करते है, Number 2 की, लेकिं बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाते हूं, Number 2 and Number 1, मैंने दोनों को combine कर दे, बिकज़ दोन्हों ही एकी brand से आपको देखने को मिलते हैं, में बात करा हूं, Isser-इs抱-7 की, आपके लिए बहुत सही डील वाले तो आप जा सकते हो इस से नीट्रो फाइव कि और आपको गेमिंग डिजाइन नहीं चाहिए इस सरी स्पार प्लस आप पगरेट कर सकते हैं 32GB तक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक आट की बातों को GTX 16504GB मिल जाएगा और प्रेटी जिसने की बात करूं आपको Windows 10 मिल जाती है प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का बैंटरी backup प्रवाइड कर देता है प्राइस की बातों इसका प्राइस आपको 54,000 के बड़े में देखने को मिलेगा तो यहार में स्पैसिफिकेशिए में आपको बता दिये इसर इसपैस 7 के अभी बात करते हैं इसर निट्र फाइब की तो डिस्प्ले की बातों को फिफ्टी पॉंट 6 इंच फ्लस्टी पर दिस्प्ले मिल जाती है जो कि आई पैस पैनल डिस्प्ले जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है प्रसाइसर की बातों को AMD बैटरी की बातों को 6 आवर्स का बैटरी बैक पर वाइड कर देते हैं प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको 57,000 के बजर में देखने को मिल जाएगा तो यहार में आपको दोनों ही लैप्टॉप्स के बता दिये तो प्लस मैं आपको कहा देना चाता हूं जो इसर लेकिन अगर आपके लिए बहुत अगड़े होने वाले मैं आपको रिकमेंड करना जाता हूं अगर आपका ब्लेट पचास अजार के अपर भी अगर आप जा सकते हो थोड़ा से एक्स्टा पी कर सकते हो लॉंग टेम पिड़ आपने यूज करना को हैवी साफ्टर यूज क करना फूर के में वीडियो ट्राइ करनी है अगर आपने गीमिंग करनी है जा अगर आपने कोई भी मदलो कोई भी लोड़िट फाइल पर काम वगर अभी करना है आपके लिए पोफेक्ट डील हो सकता है एंड अगर आपका बचास अजार से भी कम है तो इस तर इस पार होने वाली आपका बज़ेड कम है प्लस अगर आपका बचाब और बूद्छ और गरीज हो सकता है शाट जाट जाड़ हो जाता है मैं ने उनकी वीडियो किया मेरी चैनल पर आपको देखने को हमें जाए कि कोई भी आपकी आपकी कैटेगरी से है पढ़ते है पढ़ते हो प को बेदना उनको भी कहता ना इच्छान को कले सब्सक्राब रिख गुरुदे लाइक एंड इंस्टागराम पे कले फॉलो लिंक अपका रहा यारा को डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जगा सकोच आड़ू कलना अभी मेलते नाक्स्ट वीडियो में नहीं वीडि गुझा साथ ये लिए खितना आड़ू कुछ झालव एंड़ू झालव कर दो तो झाल